नमस्कार, मैं पंकज कुमार और आप देख रहे हैं Shiv Nagari टाइम्स। दोस्तों, आज जो हमारे साथ शख्सियत है उनका परिचय शायद मैं नहीं करवा पाऊँ, क्योंकि इनका परिचय एक बहुत बड़ा है और ये एक शख्सियत भी बहुत बड़ी है हमारी पिलानी के लिए, पिलानी विधानसभा के लिए ख़ासतौर पर। और इनके द्वारा या फिर इनके परिजनों द्वारा, इनके घर परिवार द्वारा पिलानी को क्या कुछ दिया गया और ये क्या कुछ दे रहे हैं वो इनसे जानेंगे अपन। लेकिन आपको बता देता हूँ कि पिलानी शहर के अंदर जो नगर पालिका है पिलानी की, उसका जो भवन है वो इन्हीं के द्वारा बनवाया गया है और वो सरकार को डोनेट किया गया है। पूरी जानकारी इनसे लेंगे, इसके अलावा और क्या कुछ कर रहे हैं तो वीडियो के साथ और वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने एक हमारे पिलानी शहर को एक ऐसा भवन, इतना अच्छा भवन, आलीशान भवन बना कर दिया आपने, और वो एक तोहफा ही होगा हमारे क्षेत्रवासियों के लिए।
धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं आपको बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ पे आए और मेरे से मिले और हम लोगों को बातचीत करने का मौका मिला। ये भवन की बातचीत हुई थी, यहाँ के जो मेंबर्स हैं उन्होंने अप्रोच किया था कि भवन की ज़रूरत है और गवर्नमेंट उसके लिए सैंक्शन नहीं देती है।
हम्म। हम्म।
और हमारे पिताजी यहाँ के पहले चेयरमैन थे, इलेक्टेड चेयरमैन, तो हमें लगा कि बहुत अच्छा मौका है हमें भी उनके नाम से कुछ करने के लिए।
जी।
और ये प्यार है पिलानी के गांव के लोगों का जो उनको याद करते हैं। तो भवन के निर्माण के बाद में और उनका जो स्टेचू लगा है उससे लोग उनको याद करते रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, मदन जी नोवाल एक हमारे क्षेत्र का जाना पहचाना नाम है और आज उनका स्टेचू देखकर वो लोग, सभी लोग उनको याद करते हैं। और आपके जैसे द्वारा आसपास के क्षेत्र के युवाओं को बढ़ चढ़ कर मौका देना, मतलब बहुत सी कंपनियां होती है जो अपने क्षेत्र के युवाओं को आगे नहीं बढ़ाती है, प्रोत्साहित नहीं करती है, लेकिन आपके द्वारा काफ़ी युवाओं को जो है प्रोत्साहित किया गया है, उनको वो जो बेरोज़गार थे उनको रोज़गार उपलब्ध करवाया गया, मुहैया करवाया गया। अगर आप किसी को पाँच दस हज़ार रुपये देंगे तो वो उससे दो दिन पाँच दिन घर खर्चा चला सकता है अपना, लेकिन रोज़गार एक ऐसा है जो अपनी आने वाली पीढ़ियों तक वो उसको वहाँ तक पहुँचा सकता है।
नहीं देखिए, मैं तो एक निमित्त मात्र था उसके लिए, और पिलानी मेरा जन्म स्थान है। पिलानी ने मुझे मौका दिया, बड़ा हुआ, मेरी एजुकेशन यहाँ हुई और मैं सबसे पहले 25 साल की उम्र में मुझे यूपी की एक फैक्ट्री है वीएसएल कंपनी, उसके बाद में केएम शुगर मिल्स, उसमें मैं 25 साल की उम्र में वर्क्स मैनेजर बन के मौका मिला था, मैं बना वहाँ पे।
हम्म।
उसके बाद में बम्बई जो उसके तारापुर उसके पास में है बॉम्बे में, वहाँ पे जेएसडब्ल्यू की कंपनी है, उसमें मुझे मौका मिला वर्क्स मैनेजर बनने का पहली पोजीशन के लिए, और उस टाइम भी मेरी 28 साल की उम्र थी।
जी। हम्म।
तो ये सब मौका मुझे बहुत मिला है यंग एज में।
हम्म।
एक तरह से भगवान की मेरे ऊपर आशीर्वाद था भगवान का, जो मुझे मौका मिला।
हम्म। हम्म।
जब मुझे मौका मिला तो मेरे लिए एक दिमाग में हर समय ये रहता था कि कोई मुझे अप्रोच करता है जॉब के लिए और आदमी तो रखने होते ही हैं।
बिल्कुल।
तो फिर मैंने भी ये नहीं देखा कि कोई आदमी अप्रोच करता है उसको कितना आता है, कितना आना चाहिए, पर मौका मिलना चाहिए।
हम्म, हम्म। मौका मिलना चाहिए।
और मौका मिलना जिन जो जो भी लोग अप्रोच किए उनको मौका दिया, लोगों ने काम किया।
हम्म, हम्म।
तो यही मेरा एक, एक समझ लीजिए कंट्रीब्यूशन था उसमें। नहीं, जे एस डब्ल्यू स्टील में मैं 2022 में डायरेक्टरशिप से मैं रिटायर हुआ हूँ।
जी।
पंद्रह साल मैं उसका डायरेक्टर रहा हूँ, डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर।
हम्म। हम्म, हम्म।
और उसके बाद में मैं J S W Bhushan and steel जो कंपनी एक्वायर की है उसके बोर्ड पे हूँ और उसका चेयरमैन हूँ।
हम्म, हम्म। जी।
तो अभी भी मैं ये जो J S W steel corporate में मैं काम करता हूँ और ये मेरा नया कार्यभार है जो मैं देखता हूँ।
हम्म, हम्म। लेकिन कहीं ना कहीं आपने अ, इस मेहनत जो है वो काफ़ी की है और एक जीरो के लेवल से ही कहेंगे, क्योंकि आप वर्कशॉप के मैनेजर थे, उसके बाद में आज डिप्टी मैनेजर, डिप्टी अ, क्या बताया था आपने?
डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर मैं था उसमें, लास्ट में मैं वहाँ तक पहुँचा हूँ।
जी। हम्म। हम्म, हम्म।
देखिए, ये तो आपको मौका मिलता है और फिर अपनी मेहनत और ईमानदारी से आदमी जब काम करता है तो उसको उन्नति तो मिलती है।
जी बिल्कुल। आपके पिताजी का भी काफ़ी योगदान रहा है क्षेत्र में, अपने खासतौर पर पिलानी में।
और
देखा जाए तो वो भी एक राजनीतिक बैकग्राउंड से हो गए, आप भी राजनीतिक बैकग्राउंड से हो गए, क्योंकि वो तो पहले चेयरमैन थे जहाँ तक मुझे पता है।
जी।
तो अब की राजनीति और पहले की राजनीति में कितना क्या फ़र्क आपको लगता है? क्या आज की जो राजनीति है वो माइनस में जा रही है या प्लस में जा रही है, कुछ अच्छा है या फिर बुरा है?
देखिए, हर समय राजनीति के मायने चेंज होते हैं।
हम्म, हम्म।
यदि आप देखेंगे उन दिनों के तीस, चालीस, पचास साल पहले सब लोगों के अंदर बहुत ही ईमानदारी होती थी।
हम्म।
हर आदमी ये चाहता था कि समाज के लिए कुछ करूं, कुछ दिखाऊं मैं कि मैंने आपके काम आ सकता हूं या काम आया हूं।
हम्म,
आजकल थोड़ी राजनीति जो है वो अलग है।
हम्म, हम्म।
आज हर आदमी ये सोचता है कि मेरे पास में सुख सुविधाएं ज़्यादा हों और मैं सबल हूँ पैसे के मामले में और मैं इलेक्शन लड़ सकूँ।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
उन दिनों ये नहीं होता था। उन दिनों में जो मेरी समझ है कि लोग लोगों के काम आते थे, लोगों के लिए काम करते थे और उसके लिए वो उनसे वोट मांगते थे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आज ज़माना बदल गया है।
जब आपके पिताजी चेयरमैन थे तब आप भी कुछ देखा करते थे कि कौन-कौन नेता घर पे आ रहे हैं, किस तरह का क्या माहौल रहता था?
देखिए, उनके पास में तो जितने भी जैसे मुझे याद आ रहा है शिवचरण माथुर घर पे आए थे।
हम्म।
इसी तरीके से दूसरे जितने भी पॉलिटिशियंस थे, मिनिस्टर्स थे, घर पे आना भी, मिलना भी उनसे।
हम्म,
जो भी आदमी चिड़ावा और पिलानी के आसपास में आते थे तो उनसे मिलने के लिए आते थे।
हम्म, हम्म।
तो मेरे पिताजी ने मेरे बड़े भाई साहब जो ओम प्रकाश जी थे, ऐसी ज़िक्र कर रहे थे, मैं तो सुन रहा था।
हम्म हम्म
तो उनका ये कहना था कि मैंने राजनीति करी, बहुत अच्छी करी, लोगों ने बहुत प्यार भी दिया, लोगों के मैं काम भी बहुत आया हूँ, पर आप लोग नौकरी करना, अपना काम करना, पॉलिटिक्स में मत जाना।
हम्म
दूसरा उन्होंने ये भी बताया कि खाली हम लोगों ने पॉलिटिक्स में भूखमरी देखी है।
हम्म
कभी आदमी को उन दिनों के राजनीति राजनीति के जो लोग थे, उनका ये था कि हम लोगों को भरे पेट रोटी रोटी भी मिलना मुश्किल होता था, क्योंकि वो त्याग का टाइम था, समय था।
उस उस वक्त यही थे। हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
और आज की ज़माना है अलग है, तो इस ज़माने में आप लोगों को इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है राजनीति में।
हम्म
यानी शिवचरण माथुर साहब ने भी ये कहा था कि आपके बड़े बेटे को आप बोलो चुनाव में आ जाए और मैं सपोर्ट करूँगा।
हम्म
तब उन्होंने सलाह दी कि पॉलिटिक्स इतना आसान नहीं है और इतना अच्छा भी नहीं है कि आप उसमें जाओ।
हम्म तो वही मंत्र आज आप लेके बैठे हैं।
नहीं, मुझे तो कोई पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट है ही नहीं।
हम्म हम्म
मैं तो ये जानता हूँ कि जनता के लिए या कि समाज के लिए आप कुछ कर सकते हो तो आपको करना चाहिए, पर ये आपका दिमाग में नहीं रहना चाहिए कि मैं आ, कुछ पाने के लिए करूँ।
बिल्कुल। हम्म हम्म
और जिन लोगों को पाने के लिए करना है वो तो कर ही रहे हैं, वो आपके सामने ही है।
कर ही रहे हैं। और बिल्कुल ये भी ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि पॉलिटिक्स से ही समाज के लिए या क्षेत्र के लिए कुछ किया जा सकता है।
नहीं, ये बात है कि देखिए पॉलिटिक्स से चेंज आता है, बदलाव आता है, अच्छे पॉलिटिशियंस को चुनना चाहिए।
हम्म हम्म
अब वो ज़माना चला गया कि ये पार्टी अच्छी है और ये पार्टी ख़राब है और ये नेता ख़राब है, ये अच्छा ख़राब अच्छा नेता है, ऐसी कोई बात है नहीं।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
बहुत ही स्वार्थीपन आ गया है। तो मैं तो खाली एक बात बोलना चाहूँगा कि यदि जो लोग चुनाव में खड़े होते हैं और वोट मांगते हैं, जो आदमी आपको अच्छा लगे उसको वोट देना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
और जब हम लोग अच्छे लोगों को चुनेंगे, वो किसी भी पार्टी का हो, उसी को वोट देना चाहिए जिससे आगे जाके कोई अच्छा काम कर सके।
हम्म हम्म बिल्कुल अभी ऐसा जैसा कुछ और आपके दिमाग में कुछ प्लान चल रहा हो कि पिलाने के लिए कुछ और करने का या फिर थोड़ा ब्रेक दे के फिर बाद में ऐसा कुछ सोचेंगे?
नहीं, पिलानी के लिए तो मेरा दिल धड़कता है,
<laughs>
क्योंकि मैं तो यहाँ पे पैदा हुआ हूँ, बड़ा हुआ हूँ, सब कुछ मुझे पिलानी से मिला है, तो मेरे से जो भी हो सकेगा मैं उसके लिए तैयार रहूँगा।
हम्म हम्म। आज के जो युवा है वो एक अलग ही वे में जा रहे हैं। आपका समय था उस वक्त का जो वे था जो रास्ता था वो अलग था और आज का जो रास्ता है अपराध है चोरी चकारी है जैसे इसके अलावा फिर मोबाइल का एक वो ज़्यादा क्रेज़ बढ़ गया है इसका बहुत मिसयूज़ होता है। होना चाहिए इसका पॉजिटिव यूज़ लेकिन होता ज़्यादा मिसयूज़ है। पढ़ाई की तरफ युवा नहीं जा रहे।
देखिए, ऐसा नहीं है कि पहले अभाव था, पहले इतनी सुविधाएँ भी नहीं थी, पहले मोबाइल भी नहीं थे।
हम्म,
अब मोबाइल को पॉजिटिव साइड में देखिए, कम्युनिकेशन बहुत अच्छा है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आप जो चीज़ें करना चाहते हैं बहुत जल्दी कर सकते हैं, तो उसका कोई न कोई दुष्परिणाम भी होता है।
बिल्कुल।
तो ये एक ट्रांजैक्शन है, आप उस ट्रांजैक्शन से अब अलग ट्रांजैक्शन से जा रहे हैं, तो धीरे धीरे चीज़ें मैच्योर होंगी, ठीक होंगी, वक्त लगेगा पर ठीक होगा।
हम्म, हम्म, वक्त लगेगा उसमें। कोई आज के युवाओं के लिए या फिर अपने क्षेत्र के लिए ऐसा कोई मंत्र जो आप बताना चाहते हैं?
देखिए, युवाओं के लिए तो मेरा ये कहना है कि जब वो पढ़ाई में ध्यान देते हैं, क्योंकि उनके माँ बाप बहुत ही अपनी मेहनत की कमाई उस पर लगाते हैं कि मेरा बेटा या बेटी पढ़ के कुछ बने, तो ये टाइम समय उनका है कि वो अपना पूरा हंड्रेड परसेंट उस पर दें।
हम्म, हम्म,
जब एजुकेशन ले रहे हैं तो उनका क्या है कि एजुकेशन अच्छे से लें, अपना शरीर को ठीक से ध्यान रखें और उसके बाद में जब वो जॉब में जाएँ तो उन उन्होंने जो सीखा है उसको उसमें कन्वर्ट करें।
हम्म,
पर यदि हम लोग ये समय ख़राब कर देते हैं कि आप पढ़ाई करने जा रहे हैं, ठीक से मार्क्स नहीं लेके आते हैं, तो आपका पेरेंट्स का तो पैसा ख़राब हो गया और फिर आप एक बहुत अच्छे क्वालिटी के इंजीनियर या अच्छी क्वालिटी के आप ग्रेजुएट भी नहीं बने और बाद में जाके आप परेशान होंगे, तो फिर उसमें कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट करेगा समाज के उसके ऊपर।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
क्योंकि जो आज हमारी युवा पीढ़ी है वो जिस क्वालिटी की एजुकेशन लेती है और जैसा वो अपना पर्सनैलिटी बनाते हैं वैसे रिफ्लेक्ट करता है क्वालिटी समाज में।
हम्म, बिल्कुल।
हमने एकेडमिक बनाई है स्पोर्ट्स के लिए, ओलंपिक्स के लिए, और उसके अंदर ये एक तरह से समाज के लिए और देश के लिए कंट्रीब्यूशन है कि करीब तीन सौ साढ़े तीन सौ लड़के लड़कियों को पिकअप करते हैं पूरे देश से और उनको डेवलप करते हैं कुश्ती में।
हम्म, ओलंपिक्स के लिए।
आपने इनका चावला का नाम, सॉरी नीरज चोपड़ा का नाम सुना होगा, वो हमारा प्रोडक्ट है।
चोपड़ा जी। हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
तो ऐसे ही वो काफ़ी रेसलर्स वगैरह को भी ट्रेनिंग दिलवाते हैं और इंस्टीट्यूट को तैयार किया है कि जो वर्ल्ड लेवल के प्लेयर्स को तैयार किया जाए।
हम्म
ये
बिल्कुल, ये सब चीज़ें तो आपकी कंपनी की हो गई। अब एक अपने भारत देश के अंदर जो भी बड़े उद्योगपति होते हैं या फिर सीईओ होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, उनसे सरकार सलाह मशवरा करती है। तो आपका किन से आपको आपने आपने किन के साथ मीटिंग की है ऐसी कुछ?
ये आप क्या बात कर रहे हैं?
कोई सीएम से, पीएम से कभी मिलना हुआ?
हाँ, अच्छा, नहीं, टाइम टू टाइम हम लोग उनके साथ में संपर्क में रहते हैं।
हम्म हम्म
स्टेट लेवल पे भी चीफ मिनिस्टर्स हैं या मिनिस्टर्स हैं, इसी तरीके से सेंट्रल में भी हम लोग अपनी सलाह देते हैं।
हम्म हम्म
दो तीन चीज़ें हैं कि एक तो स्पोर्ट्स के लिए भी है, दूसरा बिज़नेस कैसे हम और अच्छा कर सकें, किस तरह से हम लोग ज़्यादा जॉब्स को क्रिएट कर सकें और इंडस्ट्री अच्छे से इंडस्ट्री डेवलप हो उसके लिए गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए और प्राइवेट गवर्नमेंट मिल के साथ क्या कर सकते हैं।
हम्म।
तो
अभी स्पोर्ट्स का नाम लिया आपने तो आप भी हॉकी के प्लेयर रहे हैं, फुटबॉल के प्लेयर रहे हैं आप भी।
नहीं, हॉकी फुटबॉल मैं दोनों खेलता था और इंटरेस्ट भी था मेरा, पर मैं कोई बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल वो नहीं था।
हम्म। हम्म, हम्म, खेलते थे।
हाँ, खेलता ज़रूर था। इवन मेरे पिताजी भी हॉकी के प्लेयर थे।
प्लेयर थे। हम्म, बिल्कुल, आपसे बातें करके बहुत अच्छा लगा और आप पिलानी के लिए इतना कुछ करते हैं, इतना कुछ सोचते हैं, हमारे लिए, हमारे युवा साथियों के लिए इतना कुछ सोचते हैं, बिल्कुल सराहनीय। एक सक्सेस का मंत्र, आप जिस सक्सेस पे है, यहाँ पर बैठने के बाद कैसा फील होता है और आज भी आपका जुड़ाव पिलानी से है, वो क्या एक मंत्र है?
देखिए, मेरा तो खाली ये बोलना है कि जो आप करते हैं आप पूरी सौ प्रतिशत अपना उसमें कंट्रीब्यूट करिए, कंट्रीब्यूशन दीजिए।
हम्म,
दूसरा, पूरी सच्चाई के साथ में रहिए।
हम्म,
तो आप दोनों चीज़ें नहीं रख सकते हैं कि करते कुछ हैं और बोलते कुछ हैं, उन दोनों में फ़र्क नहीं होना चाहिए।
हम्म, बोलते कुछ है।
आदमी को अपना ईमानदारी से जो बेस्ट है वो काम करें और उसके रिजल्ट भी भगवान वैसे ही देता है।
हम्म, हम्म। आज कैसा लग रहा है इस सक्सेस के ऊपर, कैसा फील होता है? क्योंकि काफ़ी लोग बदल जाते हैं, गाँव को छोड़ देते हैं, गाँव तक रुख नहीं करते, गाँव के लोगों से दूर रहते हैं, लेकिन आपका जुड़ाव जहाँ तक मैंने सुना सबसे बना है आज भी।
मेरे ख्याल से जैसे जैसे आदमी बढ़ता है, कुछ पाता है ना, तो उसको अपने जो उसका जो पास्ट रहा है उसके क्लोज रहना चाहिए, तो फिर आप बदलेंगे नहीं।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और एक बार फिर धन्यवाद बोलता हूँ कि आपने पिलानी शहर के लिए इतना कुछ किया और आगे भी करेंगे जैसा बोल रहे हैं आप।
ज़रूर, मुझे जो भी कभी किसी ने आवाज़ दी और जब मैं किसी के कुछ काम आ सकूँ तो मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है।
जी। तो दोस्तों ये थे हमारे साथ विनोद जी नोवाल और इनके पिताजी की पहले चेयरमैन रह चुके हैं पिलानी के अंदर, प्रथम चेयरमैन वही थे, इलेक्टेड चेयरमैन। बिल्कुल, और इनसे बात करके मुझे तो बहुत अच्छा लगा और बहुत कुछ सीखने को मिला और इस कैमरे के अलावा भी बहुत कुछ इनसे सीखने को मिलता है। आज भी इनका जो है रहन सहन है बिल्कुल नेचुरल है एकदम से, ऐसा कुछ लगता ही नहीं कि ये आज किस ओहदे पर है, किन से सोच भी नहीं सकते अपन कि इनसे बात कैसे होगी कैसे नहीं, लेकिन आज इनका जो नेचर है वाकई में जैसे पिलानी के लोगों से सुना था सेम वैसा ही है। तो अभी के लिए इतना ही, देखते रहे Shiv Nagari टाइम्स, जुड़े रहे Shiv Nagari टाइम्स के साथ।